नमस्कार दोस्तों फिर से स्वागते एक नए वीडियो में दोस्तों अगर आप Paytm यूज करते हैं और अगर आप Paytm की Automatic Admini को चालो करके रखा है और अगर आप उसको बंद करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे आज की वीडियो के अंदर में आपको बताने वाला हूँ अगर आपने कोई भी मंतली सब्सक्रिप्शन लेयर का है उसको अगर आपको कैंसल करना है तो भी आप कर सकते हैं और जो आप Paytm wallet के अंदर bank account से पैसा debit हो जाता है automatically और आपके Paytm wallet में add हो जाता है तो अगर आप उसको बंद करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ उससे आप बंद कर सकते हैं और अगर आप जब भी इसको आप दुबारा चालू करना चाहते हैं तो easily आप इसको दुबारा भी चालू कर सकते हैं फिलाल हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगी कि Paytm wallet में automatic add money को cancel के से कर सकते हैं या फिर आप उसको बंद के से कर सकते हैं चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करता है उसके बात में आपको अपने Paytm account को open कर लेना है फिर आपको यहाँ पर Paytm wallet वाले option पर जाना है और यहाँ पर आपको automatic add money का option मिल जाएगा तो इसकी उपर आपको click कर लेना है उसके बात में जो भी आपने automatic add money लगा रखा होगा 500 रुपए, 1000, 2000 या फिर 5000 रुपए तो यहाँ पर show करेगा जिससा कि मैंने 1000 रुपीज यहाँ पर automatic add money लगा रखा है कौन सा bank account है वो भी यहाँ पर show करेगा अगर आप इसको बंद करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर 3 dot मिलेगा इसके उपर आपको click करना है यहाँ पर लेका हुआ है cancel automatic add money तो इसके उपर आपको click कर देना है उसके बात में यहाँ पर आपसे region फूछेगा कि आप automatic add money को क्यों बंद करना चाहते हैं तो उसके बात में यहाँ पर region आप डाल सकते हैं other पे click करके अगर install related है तो डाल दीजी नहीं तो other पे click करके यहाँ पर कोई भी आप region manually type कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर में I active it by mistake यह में region डाल देता हूँ उसके बाद में yes cancel it पे आपको click कर देना है और यहाँ पर आपको ok के बटन पर click कर देना है उसके बाद में आपको एक message भी आ जाएगा notification मिल जाएगा अब आपके bank account से automatic पैसा नहीं कटेगा और आपके wallet में add नहीं होगा अब आपको manually add करना पड़ेगा ठीक है तो इस प्रकार से आप automatic add money के option को बंद कर सकते हैं